जैसा कि हमने प्रशासनिक अधिकारी आदेश की एकता का सिद्धांत Unity of command चर्चा करेंगे। इससे पूर्व हमने हायरार्की, स्पैन ऑफ कंट्रोल पढ़ा, चर्चा की, अध्ययन किया। किसी भी संगठन की जो संरचना है वह हायरार्की पर आधारित है, चाहे कोई भी संगठन हो। हमारा महाविद्यालय है, उसमें शीर्षस्थ अधिकारी के रूप में प्राचार्य काम करता है। उसके सहायक के प्रशासनिक कार्यों को प्रत्यायोजन के आधार पर विभिन्न उपाचार्य या प्राचार्य बनाता है, या उपाचार्य को कार्य सौंपता है, या प्राचार्य एकेडमिक, प्राचार्य फाइनेंस, अलग-अलग कार्यों का प्रत्यायोजन करता है, ताकि अधीनस्थ कर्मचारी अधिकारी उस कार्य को करने में कुशल व दक्ष हों तथा आने वाले समय में वह कभी प्राचार्य का कार्यभार संभालें तब उनको कोई तरह की परेशानियां या ना समझ जैसी स्थिति उत्पन्न नहीं हो। इसीलिए प्रत्यायोजन का सिद्धांत लोक प्रशासन में बहुत महत्वपूर्ण है कि अपने अधीनस्थ अधिकारी को कुछ कार्यों का दायित्व देता है जिसकी जिम्मेदार प्राचार्य होता है या उच्च अधिकारी होता है, किंतु उनको कुछ कार्य दिए जाते हैं ताकि वो कार्य संपन्न कर सके, उनमें कुशलता है, दक्षता है, कार्यकुशलता की अभिवृद्धि हो। इस तरह किसी भी संगठन की जो संरचना है पद सोपानाक्रम है, हायरार्की पर आधारित है और एक ब्रांच या एक लाइन हम कहेंगे शिक्षण कार्यों से जुड़ी हुई है, आचार्य गण अध्ययन का कार्य करवाते हैं, और एक है कार्यालयिक कार्य, जो मंत्रालय के स्टाफ है या मंत्रालय कर्मचारी है वो इन कार्यों को संपन्न करते हैं। तो कहने का तात्पर्य है, जैसे हमने नियंत्रण का क्षेत्र पढ़ा कि एक व्यक्ति पाँच या छः मस्तिष्क पर नियंत्रण स्थापित कर सकता है। इसी क्रम में हमने नियंत्रण का क्षेत्र के पश्चात आदेश की एकता का सिद्धांत की चर्चा करेंगे। आदेश की एकता का सिद्धांत भी एक तरह से एक व्यक्ति एक बॉस के सिद्धांत पर आधारित है, यानी एक व्यक्ति या एक कर्मचारी अपने जस्ट ऊपर वाले से आदेश प्राप्त करेगा, यानी एक व्यक्ति को आदेश देने वाला एक ही व्यक्ति होगा, दो या दो से अधिक नहीं है। अगर ऐसी स्थिति है होती है, एक व्यक्ति को दो से एक से अधिक व्यक्तियों से आदेश प्राप्त करना होता है, तो वह व्यक्ति भ्रम या अकुशल होने की संभावना है। उन्हें भ्रम होने की उत्पन्न, भ्रम उत्पन्न होने की स्थिति आ सकती है, भ्रम हो सकता है। इसलिए आदेश की एकता या समादेश की एकता, यूनिटी ऑफ कमांड, एक तरह से एक ही व्यक्ति को एक ही उच्च अधिकारी से आदेश प्राप्त करना आदेश की एकता का सिद्धांत कहलाता है। यानी कोई भी जो कर्मचारी है वह अपने से ऊंचे एक से अधिक अधिकारियों से आदेश ग्रहण नहीं करेगा। यदि संगठन में किसी व्यक्ति को परस्पर दो विरोधी आदेश को मान्य कहा जाए तो ये कहा जाता है कि परिणाम स्वरूप उसमें भ्रम अकुशलता के उत्पन्न है। इसलिए आदेश देने वाले के कारण एक होने के कारण ही इसे आदेश की एकता का सिद्धांत कहलाता है। जैसा कि पिफनर और प्रेस्टस ने आदेश की एकता का आशय किसी भी संगठन का प्रत्येक सदस्य एक और एक वरिष्ठ अधिकारी के प्रति जवाबदेह होगा। यानी इसका तात्पर्य हो कि आदेश की एकता का जो सिद्धांत है वह है संगठन के प्रत्येक एक सदस्य और केवल एक वरिष्ठ अधिकारी के प्रति जवाबदेह होगा, यानी एक अधिकारी के प्रति ही जवाबदेह होगा और एक अधिकारी से आदेश प्राप्त करेगा और उसके अनुसार, आदेश के अनुसार कार्य संपन्न करवाएगा। इसी प्रकार जो इस यूनिटी ऑफ कमांड के पक्के समर्थक रहे हैं हेनरी फेयोल, उनका मानना है कि किसी भी कर्मचारी को केवल एक ही उच्च अधिकारी द्वारा आदेश दिया जाना चाहिए ताकि संगठन में भ्रम या अकुशलता की स्थिति उत्पन्न नहीं हो। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि आदेश की एकता का सिद्धांत की आवश्यकता क्यों पड़ती है। आदेश की एकता का सिद्धांत किसी भी संगठन की संरचना दोहरे नियंत्रण के अनुकूल नहीं होती। एक ही व्यक्ति या विभाग के ऊपर जब दो अधिकारी सत्ता का उपयोग करते हैं तो उनमें गड़बड़ी पैदा होने की संभावना रहती है। किसी भी संगठन में या संगठन के में प्रत्येक सदस्य को एक और केवल एक नेता के रूप में प्रति उत्तरदायी होना चाहिए। यदि आज्ञा प्रसारित करने वाले कर्मचारियों की संख्या एक से अधिक है तो उनमें विरोध और भ्रम की भ्रांति उत्पन्न करवाकर अधीनस्थ अधीन कर्मचारी का लाभ उठा सकता है। यदि संगठन में कर्मचारी अनेक अधिकारियों से आदेश ग्रहण करते हैं तो इस बात की संभावना हो जाती है कि उसके विरोधी आदेश प्राप्त हों तो वह कठिन स्थिति में पड़ सकता है। आदेश की एकता के अभाव में भ्रम उत्पन्न होता है और उत्तरदायित्व की निश्चितता करना कठिन हो जाता है। इसलिए समादेश की एकता न होने से उलझन पैदा होती, संगठन में धूर्तता का या अराजकता का माहौल उत्पन्न होता है।
जब कर्मचारी दो परस्पर विपरीत समादेश आदेश मिलते हैं तो जिसकी, इसके परिणाम स्वरूप कार्यकुशलता की कमी आती है। व्यवहार में आदेश की एकता का सिद्धांत के रूप में विचारणीय प्रश्न है कि व्यवहार में आदेश की एकता को क्या अपनाया जा सकता है। उदाहरण के लिए जिला प्रशासन है। जिला प्रशासन के अंतर्गत सभी विभाग आते हैं जिले के, और निदेशालय से, विभागाध्यक्ष से भी उनको आदेश प्राप्त होते हैं। तो हम ये कहें कि जिला किसी भी विभाग को जिला प्रशासन से ही आदेश प्राप्त करने हैं या मूलतः उनके विभाग, शिक्षा विभाग, कृषि विभाग, सिंचाई विभाग, श्रम विभाग से ही आदेश प्राप्त करेंगे, तो आज के समय में ये कतई ही व्यवहारिक नहीं है। इसलिए हम कह सकते हैं कि आज के समय चिकित्सा, पशुपालन, कानून व्यवस्था, स्वास्थ्य की सेवाएँ, इन सेवाओं में जिला कलेक्टर को एक संगठनात्मक रूप से जिले भी कानून व्यवस्था, शांति व्यवस्था के लिए आदेश प्राप्त होते हैं। साथ ही साथ इन विभागों के अपने दायित्व विभागाध्यक्ष या निदेशालय से प्राप्त होते हैं जिनको पूर्ण करना होता है। इसलिए विभागीय प्रमुख राज्य प्रशासन को अपने अधिकारियों और जिला कलेक्टर से आदेश लेते हैं। इस तरह आधुनिक संगठन में आदेश की एकता का सिद्धांत लागू कर पाना मुश्किल होता है। इस तरह औद्योगिक संगठनों में किसी एक अधिकारी द्वारा अपने अधीनस्थ कर्मचारियों को आदेश दे पाने के व्यवहारिक कठिनाइयाँ आती हैं। इस प्रकार जिला प्रशासन हो या औद्योगिक संगठन हो, कर्मचारी एक से अधिक अधिकारियों से आदेश प्राप्त करते हैं, तब तक आदेश एक दूसरे के विपरीत नहीं होते, कर्मचारियों के लिए कोई परेशानी नहीं होती। यानी एक से अधिक अधिकारियों से आदेश प्राप्त कर सकते हैं, किंतु एक ही तरह का आदेश नहीं हो, भ्रम की स्थिति उत्पन्न करने वाला नहीं हो, तो अगर अलग-अलग आदेश हैं तो कोई स्थिति भ्रम वाली स्थिति उत्पन्न नहीं होगी। वो एक दूसरे के आदेशों के विपरीत नहीं होने चाहिए। तो ऐसी स्थिति में कोई परेशानियाँ या कोई कठिनाई, कोई उलझन की स्थिति उत्पन्न नहीं होती। इस तरह के आदेश की एकता का महत्व है, एकता का है, न कि आदेश का। आदेश की एकता के सिद्धांत के गुण, जैसा कि आदेश की एकता का सिद्धांत एक व्यक्ति एक स्वामी, यानी वन मैन वन बॉस की अवधारणा पर, कॉन्सेप्ट पर कार्य करता है। यह अवधारणा सुगम और क्षमताशील संचालन के लिए बहुत सहायक सिद्ध होती है। सिद्धांत के फलस्वरूप संगठन में सत्ता सूत्रों का स्पष्टीकरण हो जाता है। आदेश के अनेक स्रोत होने का संभ्रम उत्पन्न होता है, अक्षमता, अनिश्चितता फैलती है, कार्य का उत्तरदायित्व निश्चित नहीं होता, इसलिए कर्मचारी किम कर्तव्य विमूढ़ वाली स्थिति में चला जाता है। इसलिए इस सिद्धांत के गुण हैं। इस सिद्धांत में प्रशासन कार्यकुशलता का विकास होता है। यह स्केलर पद्धति हेयारकी पर आधारित सोपान पदसोपानात्मक पद्धति के अनुकूल है। कर्मचारियों में आज्ञा के संबंध में भ्रम की स्थिति उत्पन्न नहीं होती, इस कारण प्रशासनिक कार्य में देरी नहीं होती। जैसा कि स्केलर पद्धति में जोर दिया गया है कि सारे कार्य उचित माध्यम से होंगे, कोई भी स्टेप को आप उल्लंघन नहीं कर सकते। जैसे हम जीना या सीढ़ी में चढ़ते हैं तो किसी भी एक या दो सीढ़ी को हम लांघते हैं तो दुर्घटना होने की संभावना होती है। उसी प्रकार कोई भी प्रशासनिक कार्य है, पत्रावली है, तो वो प्रत्येक सोपान पर जाते हुए ऊपर के ऊपर के अधिकारी तक पहुँचती है और स्वीकृत होती है। जैसे कहते हैं फाइल चल रही है, तो फाइल चल रही का मतलब नीचे से एलडीसी, यूडीसी, सेक्शन ऑफिसर और प्रभारी अधिकारी से लेकर मुख्य जो अधिकारी है उससे आदेश प्राप्त नहीं होते तब तक वह आदेश की शक्ल या आदेश की रचना, आदेश की जो एक प्रारूप है उसमें नहीं आ पाता। इसलिए हम कह सकते हैं, इसलिए हेनरी फेयोल ने इस सिद्धांत को उल्लंघन, इस सिद्धांत का उल्लंघन किया जाए तो कहा है कि सत्ता कमज़ोर होती है, अनुशासन खतरे में पड़ सकता है, व्यवस्था गड़बड़ा जाती है और स्थायित्व है वह संकट की स्थिति, संकट में पड़ सकता है। इसलिए लूथर गुलिक ने भी इस प्रकार से आदेश की एकता के सिद्धांत के बारे में बताया है कि इस सिद्धांत का कठोरता से पालन किया जाए तो हो सकता है कि कुछ घातक परिणाम पैदा होंगे, किंतु परिणाम मतिभ्रम, अकार्यकुशलता और अनुत्तरदायित्व की तुलना में कुछ भी नहीं है। इसलिए इस सिद्धांत का उल्लंघन करने पर, जो इस सिद्धांत के उल्लंघन करने पर पैदा होते हैं, इस प्रकार से हम स्पष्ट कर सकते हैं कि आदेश की एकता का सिद्धांत भी अपने आप में महत्वपूर्ण है। यानी एक व्यक्ति से एक व्यक्ति को एक बॉस या एक स्वामी से आदेश प्राप्त करने या एक उच्च अधिकारी से प्राप्त होंगे, किंतु इस स्थिति में यह कि अपने विभागीय अधिकारी या विभागीय निदेशक से भी आदेश प्राप्त करते हैं और जहाँ वो कार्यरत हैं उनके उन अधिकारियों से भी आदेश प्राप्त करते हैं। तो एक दूसरे के विपरीत आदेश होने के कारण ही भ्रम की स्थिति बने, यानी परस्पर आदेश हैं एक दूसरे के विपरीत नहीं होने चाहिए। समादेश की एकता यही कहलाती है कि आदेश एक व्यक्ति से एक प्रकार का आदेश प्राप्त हो। इस प्रकार से आदेश की एकता का सिद्धांत अपने आप में महत्वपूर्ण है, चूँकि यह आर्मी के सिद्धांत से लिया हुआ है, पद सोपान, नियंत्रण का क्षेत्र, आपका आदेश की एकता का सिद्धांत, Unity of command. इसलिए हम कह सकते हैं कि आदेश की एकता के कारण एक तो भ्रम की स्थिति उत्पन्न नहीं होती, दूसरी किसी प्रकार का भ्रम या अकार्यकुशलता नहीं उत्पन्न हो सकती। इसलिए आदेश की एकता का अपना एक महत्व है। जैसा कि इस सिद्धांत की आलोचना भी की जाती है। प्रथमतः आदेश की श्रृंखला में, आदेश की श्रृंखला में एक व्यक्ति को केवल एक अधिकारी के आदेश मान्य होते हैं। प्रशासन में सार्वजनिक रूप से लागू नहीं होता, इसके कुछ अपवाद भी हो सकते हैं। उदाहरण के लिए प्राविधिक और तकनीकी कर्मचारी को लिया जाए, जैसे एक सहायक मंत्री आदेश के एकता के सिद्धांत के अनुसार जिले में सामान्य उच्च अधिकारी की आज्ञा का पालन करना चाहिए, लेकिन कुछ तकनीकी कर्मचारी अपने तकनीकी उच्च अधिकारियों से भी निर्देश मिलना चाहिए। तो ऐसी समस्या का समाधान ये निकाला जाता है कि अधीनस्थ कर्मचारी तकनीकी मामलों में उच्च तकनीकी अधिकारियों से आदेश ग्रहण करें, किंतु सामान्य बातों के बारे में सामान्य उच्च अधिकारी के अधीन रहें। जैसा कि मिलेट का अभिमत है कि आज्ञा की एकता की अवधारणा के साथ साथ ही ये मान लिया जाना चाहिए कि कुछ शर्तों पर दोहरे नियंत्रण, ड्वेल सुपरविजन, तकनीकी और प्रशासकीय की आवश्यकता, तकनीकी और प्रशासनिक की आवश्यकता पड़ती है। इस प्रकार दो प्रकार के नियंत्रण निरीक्षण विभिन्न व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। इसलिए फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर ने आदेश की एकता के सिद्धांत को अस्वीकार करते हुए कर्तव्य मूलक निर्देशक के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। वे कहते हैं कर्मचारी को आठ अधीक्षक के नियंत्रण में रहना चाहिए। पहला है गैंग बॉस, दूसरा है स्पीड बॉस, तीसरा है इंस्पेक्टर, चौथा है रिपेयर बॉस और पांचवा है order of work and route clerk, छठा है इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क, सातवां है टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क, आठवां है शॉप डिसिप्लिनरियन। इस प्रकार टेलर इन योजनाओं का मुख्य लाभ यह होगा कि प्रत्येक कार्य में विशेषज्ञों और प्रशासकीय अधीक्षण उपलब्ध हो जाएंगे। द्वितीय आलोचना यह की जाती है कि टेलर ने इस सिद्धांत की आलोचना करते हुए लिखा कि इसमें सैनिक प्रकार की एक तरह से तानाशाह की बू आती है या सैनिक प्रकार का अधिनायक, अधिनायकवाद या एक तरह से पंचायती का विकास होता है। एक व्यक्ति को अपने कार्य के लिए विभिन्न टेक्नीशियन से निर्देश प्राप्त करने पड़ते हैं, इसके बिना कर्मचारी दक्ष नहीं होता। इसलिए आदेश की एकता का सिद्धांत को इन्होंने एक तरह से नकारा है। तीसरा है सकलर हेडसन ने इसका विरोध अनुभव किया कि उसकी मान्यता अनुभव ने इन्हें अनुपयोगी, असंभव और एक और काल्पनिक सिद्ध किया है। उनका मत है कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए एक उच्च अधिकारी की अवधारणा जटिल समस्या सरकारी परिस्थितियों स्थितियों में शायद ही कहीं वास्तव में पाई जाती है। शासन में स्थिति प्रशासक के कई स्वामी होते हैं और उनमें से किसी की भी उपेक्षा कर पाना संभव नहीं है। एक से वह नीति संबंध आदेश प्राप्त करता है तो दूसरे से कार्मिक, तीसरे से बजट, चौथे से वितरण और उपकरण संबंधी आदेश प्राप्त करता है। तो आज के समय में ये बहुत ही कठिन प्रतीत होता है कि वो आदेश की एकता के सिद्धांत का पालन करता है। चतुर्थ, आदेश की एकता की मा, एकता मात्र सैद्धांतिक धारणा है जो व्यावहारिक रूप से संगठन में लागू नहीं हो पाती। समितियों, आयोगों, स्वायत्त संगठनों में इस धारणा को प्रासंगिकता नहीं है। अनुसंधान प्रयोगशालाओं जैसे संगठन में इस सिद्धांत को लागू करने में ही नुकसान ही होगा। नित नए तकनीकी आविष्कारों के वाले तेजी से बदलते समाज में ऐसी धारणा महत्वहीन होती है। विकासशील प्रशासन में व्यक्ति को अनेक तकनीकी और सामान्य कार्मिकों के साथ काम करना होता है, सभी से आदेश और निर्देश लेने होते हैं। इसलिए एक व्यक्ति एक अधिकारी जैसी धारणा का विकासशील प्रशासन में जड़ता की ओर आती है और एक तरह से एक बंधनकारी या बंधनकारी पर्यावरण में वह व्यक्ति काम करता है या जैसे एक व्यक्ति से बन जाता है, ऐसा नहीं है। यानी व्यक्ति के विकास के लिए अनेक अधिकारी कर्मचारियों से उसे आदेश प्राप्त करने होते हैं। संक्षेप में यह कहा जा सकता है कि सिद्धांत पुराना पड़ गया है, किंतु विशेषज्ञों की संख्या और महत्व की वृद्धि और प्रशासन के क्षेत्र में बढ़ती जटिलता ने आदेश की एकता के सिद्धांत को लगभग समाप्त कर दिया है। लूथर गुलिक जैसे सिद्धांत के समर्थक विद्वानों ने भी इस बात को स्वीकार किया है कि इस सिद्धांत की कड़ाई से पालन करने में बड़ी बेहूदी या भ्रम या अकुशलता की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इससे कोई संदेह नहीं है। इस सिद्धांत के पालन में संगठन में एकल और स्थिरता बनी रहती है, नियंत्रण के बड़े प्रभावशाली रूप में स्थापित हो सकता है, संगठन को अधिक शक्तिशाली कार्यकुशल बनाता है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि संगठन का जो सिद्धांत आदेश की एकता या unity of command है, वह एक प्रकार से संगठन को नियंत्रण की दृष्टि से प्रभावशाली बनाने के लिए, शक्तिशाली बनाने के लिए, कुशल बनाने के लिए आदेश की एकता का सिद्धांत महत्व रखता है संगठन में। किंतु आज के समय वर्तमान में उसको अपने विभाग के अधिकारियों से भी आदेश प्राप्त करने होंगे और जहाँ वह व्यक्ति कार्यरत है उस अधिकारी से भी आदेश प्राप्त करने होते हैं। इस प्रकार से हम कह सकते हैं आदेश के सिद्धांत का भी अपना एक महत्व है, किंतु वर्तमान युग में या आज के समय एक व्यक्ति एक अधिकारी से आदेश प्राप्त करना संभव नहीं है, उसे अनेक विभागों में अनेक आदेश व्यक्ति प्राप्त करने होते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।